नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में मैं चर्चा करूँ उसका नाम है OLECTRA GREENTECH। देखिए OLECTRA GREENTECH आप सभी जानते हैं, इस कंपनी एक ऐसी कंपनी है जिसका हर टाइम ग्रोथ होने का चांसेस देखने को मिल जाते हैं। तो OLECTRA GREENTECH के ऊपर मैं एक बात जरूर कहूंगा कि इस कंपनी का आगे बढ़ने का चांसेस बहुत ज़्यादा है, क्योंकि गवर्नमेंट इलेक्ट्रिक जो गाड़ियां है, इलेक्ट्रिक जो बसेस है उसके ऊपर भी पुश कर रहे हैं, क्योंकि अपकमिंग टाइम्स में दस हज़ार का जो बसेस का ऑर्डर है वो जितने सारे बसेस बनाने वाला कंपनी है उसको देने वाले हैं। और ये जो दस हज़ार बसेस बनेंगे वो टोटली इलेक्ट्रिक बसेस बनेंगे। तो इसमें सबसे ज़्यादा high growthable situation OLECTRA GREENTECH के ऊपर देखने को मिला है, क्योंकि सबसे ज़्यादा अगर बस कोई मैन्युफैक्चरिंग करते हैं वो है OLECTRA GREENTECH. तो उसके साथ टाटा भी है, अशोक लेलैंड भी है, आइशर मोटर भी है, तो हर कोई कंपनी भी इस सेक्टर के ऊपर जुड़कर काम कर रहा है। तो OLECTRA GREENTECH के ऊपर मैं एक ही चीज कहूंगा कि कंपनी का जो खासियत पॉइंट है सब कुछ ठीक है, मगर एक पॉइंट बहुत वीक है, वो है कंपनी का वैल्यूएशन। तो कंपनी के देखिए एक टाइम पी रेशियो चला गया था तीन सौ सत्तर के आसपास और आज पी रेशियो कितने में चल रहा है, एक सौ अस्सी के आसपास। तो कंपनी की जो पी रेशियो है, एवरेज पी रेशियो निकल के आ रहा है एक सौ उनचालीस के आसपास और कंपनी के P ratio, current P ratio कितने दिख रहे हैं, एक सौ अस्सी। इसका मतलब कंपनी अभी भी ओवर ब्रॉड जोन में है। अगर मैं यही चीज एज ए इंडस्ट्रीज के हिसाब से बात करूँ तो तेईस दिख रहा है और कंपनी का करंट पी रेशियो एक सौ अस्सी है, मतलब कंपनी एक ओवर ब्रॉड जोन में है। तो इसीलिए कंपनी लगातार लगातार जो भागते चले जा रहे हैं उसके ऊपर जो लोग सोच रहे हैं कि और भी ऊपर जाएगा तो चलो मैं निवेश कर लूँ, तो मैं हमेशा आपको कहूंगा कि भागते हुए ट्रेन में कभी भी चढ़ना मत। जब कोई ट्रेन रुकेंगे, कुछ टाइम बिताएंगे, कुछ पैटर्न्स बनाएगा, तब उसके ऊपर एंट्री लेना, तो आपको एक सुकून मिलेगा कि हाँ मेरा जो एंट्री है वो ठीक ठाक जगह पे है, चांसेस है ऊपर जाने का। तो बाकी जो कंपनी का डेप्थ है वो जीरो है, कंपनी का आर ओ सी आर ई में थोड़ा सा प्रेशराइज देखने को मिले और कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट में आपको देखेंगे तो सेल्स में कोई कमियां नहीं है, तो इसलिए कंपनी के प्रॉफिटेबिलिटी प्रॉफिट में भी कोई कम देखने को नहीं मिलेगा। तो हमेशा कंपनी प्रॉफिट को मेंटेन कर रहा है। जो पहले एक करोड़ था उसके बाद चार करोड़ बना, उसके बाद सात करोड़ बना, उसके बाद उन्नीस करोड़ बना। तो कंपनी हर साल में खुद का प्रॉफिट को आगे बढ़ते, मतलब आगे पुश करने के लिए वो तैयार है। तो एज ए बैलेंस शीट के बारे में चर्चा करूँ तो कंपनी का रिजर्व लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिले, बोरिंग्स भी कंपनी का बढ़ा, उसके बेसिस में कंपनी का सी डब्ल्यू I P में कंपनी कुछ पैसा भी लगा चुके हैं। तो एज ए इन्वेस्टर, प्रमोटर से लेकर एफ एस डी एस पब्लिक, हर किसी के पास इन्वेस्टमेंट देखने को मिले। तो कंपनीज के ऊपर अगर मैं एक चीज़ मैं बता दूं, कंपनी का लास्ट कुछ फ्यू डेज का डिलीवरी का परसेंटेज दिखा दूं तो कंपनी के ऊपर उतना हाई डिलीवरी का परसेंटेज नहीं देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि कंपनी आज टॉप लेवल में है। कंपनी के ऊपर देखिए एक पैटर्न क्रिएट हुआ, एक कप विद हैंड पैटर्न क्रिएट हुआ और फाइनली ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट होने के बाद यहाँ पे टारगेट के नजदीक गया, उसके बाद रिवर्सल करा है। तो मैं आपको पहले ही बोल चुका हूँ, मेरा जो टारगेट है, जो मैं टारगेट लेकर चल रहा हूँ वो ट्वेंटी, यह जो लेवल है ये ट्वेंटी नाइन परसेंट के आसपास टारगेट में टारगेट होने वाला है, क्योंकि भाई आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा ट्वेंटी नाइन परसेंट के आसपास। और वो टारगेट निकल के आ रहा है कितना, वन एट फोर एट रुपीज़ के आसपास। और जब मैंने यहाँ पे एंट्री बना था तब भी मैंने आपके साथ वीडियो बनाकर शेयर किया और मैंने आपको ये बताया कि जब भी इस तरीके से कोई पैटर्न्स बने, जब कुछ टाइम बिताए एक जगह पे, उसके बाद अगर ब्रेकआउट करे तो सोचना एक बड़ा मोमेंटम जर्नी आपको देखने को मिल सकता है। ऐसे नहीं कि हमेशा आप किसी जगह पे एंट्री ले लेंगे और वहां से आपको टारगेट मिल जाएगा, ऐसे होगा नहीं। आपको हमेशा पेशेंस के साथ बने रहना होगा। जब भी कोई पैटर्न्स कंप्लीट करे, मतलब कम पैटर्न्स कंप्लीट करे, तब भी उस कंपनी के ऊपर कुछ एंट्री बन सकता है। तो मैं तो पहले एंट्री ले चुका हूँ और मेरा टारगेट के नज़दीक है। अभी देखा जाएगा टारगेट होगा क्या नहीं होगा। तो मैं तो बुलिश हूँ, आपके क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम है ग्रीन प्लाई इंडस्ट्रीज लिमिटेड। देखिए ग्रीन प्लाई इंडस्ट्रीज लिमिटेड के बारे में बात करूँ तो इसका मार्केट कैप जो है वो अभी भी 2900 करोड़ के आसपास है। इसका मतलब एक स्मॉल कैप टाइप कंपनी है, छोटा सा कंपनी है, फिर भी इस कंपनी अलग लेवल का परफॉर्मेंस कर रहा है। जैसे आप इस कंपनी को सबसे पहले मैं क्वार्टरली रिजल्ट दिखा दूंगा। देखिए 2020 में 296 करोड़ के आसपास कंपनी का सेल्स था। उसके बाद 2021 में 430 करोड़, 2022 में 400 एटलीस्ट 500 करोड़ के आसपास बोल सकते हैं। और 2023 में सितंबर मंथ में छह सौ करोड़ के आसपास सेल्स किया। सेल्स करने के बाद एक्सपेंस को मेंटेन करने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट 19 करोड़, 32 करोड़, ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर करोड़ और उसके बाद फोर्टीन, फोर्टीन करोड़ के आसपास। तो सेल्स में थोड़ा सा प्रेशराइज देखने को मिला, जिसके चलते कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन में भी इंपैक्ट आया। अभी ये देखना है कि कंपनी का नेक्स्ट जो क्वार्टर आने वाला है, क्वार्टर जो थ्री का रिजल्ट आने वाला है, तो क्या सही में उसका रिजल्ट अच्छा आएगा? तो आप देखेंगे तो 62 के आसपास देखने को मिला। इसका मतलब नेट प्रॉफिट जो है वो थोड़ा सा प्रॉफिट वीकनेस होता देखने को मिलेगा। तो क्या इस सिचुएशन में कंपनी आगे बढ़ने के लिए तैयारी है, तैयारी कर रहे हैं? बिल्कुल कर रहे हैं। आप देखेंगे तो सी डब्ल्यू I P में कंपनी अच्छा खासा पैसा भी लगा रहा है, मतलब बिजनेस को ग्रोथ करने के लिए अच्छा खासा पैसा लगा जा रहा है। उसके साथ साथ कंपनी बोरिंग्स भी लिया, तो कर्जा इतना क्यों लिया? देखिए कंपनी को जो प्रोजेक्ट मिला, कंपनी के इस बार प्रोजेक्ट मिला कितना, दो टू हंड्रेड सेवेंटी सेवन करोड़। तो कंपनी लास्ट कुछ फ्यू, फ्यू ईयर्स मतलब फ्यू क्वार्टर्स में देखेंगे, फ्यू ईयर्स में देखेंगे तो कंपनी इस बार अच्छा खासा कंपनी को ट्रेड मिला, प्रोजेक्ट भी मिला। तो उसके चलते कंपनी आगे बढ़ने की तैयारी, तैयारी कर रहे हैं। उस बेसिस में कंपनी के ऊपर इन्वेस्टर जैसे promoter, F I S, D S के पास सबसे ज़्यादा होल्डिंग्स है, उसके बाद पब्लिक के पास होल्डिंग है। तो इंस्टीट्यूशन भी इस कंपनी के ऊपर रहना चाहते हैं। इतने छोटे कंपनी के होने के बाद भी इंस्टीट्यूशन इसीलिए रह रहा है क्योंकि कंपनी का जो ग्रोथ है वो अलग लेवल में देखने को मिला। तो कंपनी के जो पैटर्न्स है उस पैटर्न्स के हिसाब से बात करें तो कंपनी की एक शानदार तरीके से पैटर्न्स क्रिएट हुआ। अगर मैं इस कंपनी का बारे में चर्चा करूँ तो आप देखेंगे तो यहाँ पे एक, एक कप बना, उसके बाद एक छोटा सा हैंडल बना और फाइनली यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ और ब्रेकआउट कंफर्मेशन भी हो गया। और कंफर्मेशन होने के बाद देखिए ऑलमोस्ट टारगेट के नजदीक गया, उसके बाद रिवर्सल कर रहा है। तो टारगेट कितना था? 34% के आसपास, और टारगेट कहाँ तक था? 280 के आसपास। तो मैं आपको बार-बार बोलता हूँ कि जब भी कोई पैटर्न्स बने तो आपको प्रीवियस डेटा देख लेना चाहिए कि प्रीवियस डेटा कहाँ पे है। तो अभी देखिए यहाँ से जो रिवर्स किया, यहाँ पे जो कंपनी ऊपर जाने के बाद थोड़ा सा रिवर्सल किया, इसका देखिए कोई भी नेगेटिव सेंटीमेंट नहीं है। कंपनी आगे जरूर बढ़ेंगे क्योंकि कंपनी के ऊपर हमेशा आपको ये नहीं देखने को मिलेगा जब भी ब्रेकआउट करेगा वो टारगेट डायरेक्टली जाके दे, दे देंगे, ऐसे होगा नहीं। कभी-कभी वो रिटेस्ट करेगा, उसके बाद फिर से ऊपर जाएगा। तो कहने का मतलब है कि कंपनी के ऊपर अगर भरोसा है, कंपनी का परफॉर्मेंस के ऊपर भरोसा है, तो वो टारगेट जरूर देंगे। और वॉल्यूम भी देख लीजिए इस जगह पे कितने हाई वॉल्यूम के साथ कंपनी काम कर रहा है। तो बाकी मैं तो इस कंपनी के ऊपर बुलिश हूँ, आपके क्या राय है जरूर कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है MOTHERSON SUMI. एक्चुअली मैं बात करने वाला हूँ संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल लिमिटेड के बारे में, MOTHERSON SUMI के बारे में नहीं है। तो कंपनी सबसे बड़ा एक ऑटो इंसुलरीज कंपनी है। इस कंपनी हमेशा टक्कर किसके साथ ले रहा है आप देखेंगे तो ट्यूब इन्वेस्टमेंट के साथ। मैं पिछले दिनों में एक वीडियो बना था ट्यूब इन्वेस्टमेंट के ऊपर, आपने अगर वो, वो वीडियो नहीं देखा तो जाकर देख सकते हैं। तो कंपनी के ऊपर देखिए जो ग्रोथेबल सिचुएशन है समर्थन, अ, MOTHERSON SUMI इंटरनेशनल लिमिटेड के ऊपर, तो इस कंपनी एक ऑटो इंसुलरीज होने के नाते कंपनी में हमेशा ग्रोथेबल सिचुएशन देखने को मिलता है। देखिए ऑटो सेक्टर जिस तरीके से तेजी से भागते हैं उससे कई गुना ज्यादा ऑटो इंसुलरीज कंपनी भागता रहता है। क्यों? क्योंकि देखिए ऑटो सेक्टर में कितना गाड़ियां वो बेचेंगे उसके ऊपर डिपेंड करके उसका ग्रोथ होगा। मगर ऑटो इंसुलरीज कंपनी का क्या है, हर कोई कंपनी इस ये ऑटो इंसुलरीज कंपनी से प्रोडक्ट को खरीदते हैं और उसके बाद वो गाड़ियां बनाते हैं, तो इसका एक अलग लेवल का मोनोपोली जैसे बिजनेस एंजॉय करते हैं। तो मैं ये नहीं कहूँगा कि उसका कंपटीटर नहीं है, फिर भी ऑटो सेक्टर से अगर कंपेयर करूँ तो हमेशा ऑटो इंसुलरीज कंपनीज का ग्रोथ देखने को मिल जाता है। अभी इस कंपनी का कितना ग्रोथ है वो मैं आपको क्वार्टरली रिजल्ट में दिखा देता हूँ। देखिए दो हज़ार इक्कीस में चौदह हजार करोड़ के आसपास टोटल सेल्स हुआ था, 2022 में अठारह हजार करोड़ और 2023 में तेईस हजार करोड़। तो इसका मतलब सेल्स में कोई भी कमियां देखने को नहीं मिला। और एक्सपेंस को कंपनी मेंटेन करने के बाद नेट प्रॉफिट 227, 288, 294। तो इसका मतलब एक अलग लेवल का प्रॉफिट ग्रोथ देखने को मिले, एक अलग लेवल का प्रॉफिट ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिले। तो ऐसे नहीं कि कंपनी सर आगे ही बढ़ते चले जा रहे हैं और उसका कोई ग्रोथ ही नहीं है, ऐसे बिल्कुल नहीं। कंपनी अच्छा खासा प्रॉफिटेबिलिटी मेंटेन कर रहा है, उसके कारण कंपनी का आगे बढ़ने का चांसेस देखने को मिला है। कंपनी मान लेता हूँ कर्जा भी ज्यादा लिया, इस बार कंपनी हाईएस्ट कर्जा लिया। अभी देखना है कि कर्जा किस बेसिस में लिया, कंपनी कर्जा किस लिए लिया, वो देखना बहुत जरूरी है। देखिए कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए ज्यादा कर्जा ले लिया और उसके साथ साथ लीज लाइबिलिटी के लिए भी कर्जा लिया।
तो कंपनी इस कर्जा इसीलिए लिया क्योंकि कंपनी को अच्छा खासा ट्रेड भी मिला। इस बार टोटल ट्रेड मिला करीबन चौदह हज़ार नौ सौ करोड़, जो कंपनी के इतना ज़्यादा प्रॉफिट हुआ ही नहीं। कंपनी का सिर्फ प्रॉफिट हुआ दो हज़ार करोड़ के आसपास, और चौदह हज़ार करोड़ कंपनी कहाँ से जुटाएंगे, तो इसलिए कंपनी क्या किया, कर्जा ले लिया। तो एज ए इन्वेस्टर इस कंपनी के ऊपर हमेशा बुलिश इसीलिए रहता है क्योंकि इस कंपनी जब से स्टार्ट हुआ तब से लेकर एक लाख परसेंटेज के आसपास रिटर्न ऑलमोस्ट दे चुके हैं। तो एक अच्छा कंपनी है, तो इस कंपनी के ऊपर आप स्टडी करिए, उसके बाद कोई डिसीजन लीजिए। क्योंकि कंपनी के अगर मैं चार्ट पैटर्न्स के बारे में चर्चा करूँ तो यहाँ पे एक पैटर्न्स बना था। देखिए इस पैटर्न्स को ध्यान से देखिएगा तो आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे क्या बना, एक शोल्डर, उसके बाद एक बिग हेड बना, उसके बाद दो बार शोल्डर बना। तो शोल्डर बनने के बाद फाइनली, फाइनली यहाँ पे ब्रेकआउट भी हो चुके थे और ब्रेकआउट कंफर्मेशन मुझे इस जगह पे मिला। एक्चुअली ब्रेकआउट यहाँ पे हुआ और ब्रेकआउट कंफर्मेशन यहाँ पे हुआ। और मैं आपको ये भी बताया था कि यहाँ पे जो रेंज है, इस रेंज को ब्रेकआउट करेगा तो एक लंबा जर्नी देखने को मिलेगा। तो अभी तो जर्नी स्टार्ट हो चुके हैं, अभी मुझे लग रहा है धीरे धीरे करके वो टारगेट को अचीव करेगा। और ये जो टारगेट लेकर मैं चल रहा हूँ वन थर्टी टू, और सबसे मजेदार बात यही है कि ये जो कंपनी का टारगेट बन रहा है वो प्रीवियस स्विंग हाई जो डबल टॉप है, इस डबल टॉप से नीचे टारगेट एंटी लेवल बन चुके हैं। तो इसका मतलब हायर पॉसिबिलिटी है उस टारगेट को वो अचीव करेंगे। बाकी आप समझदार हैं, समझदारी से काम लीजिए, क्योंकि एंटी लेवल से टारगेट तक देखूं तो थर्टी सिक्स परसेंट के आसपास टारगेट मिलने का चांसेस है। तो आपके क्या ओपिनियन है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है सालसार, सॉरी सालासार टेक्नो इंजीनियरिंग लिमिटेड। तो सालासार टेक्नो इंजीनियरिंग लिमिटेड के ऊपर BONUS का अपडेट फाइनली आ चुके हैं। हर एक के बदले आपको चार शेयर मिलने वाले हैं और वो भी फर्स्ट ऑफ फरवरी में। तो दो हज़ार, अ, मतलब, अ, ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में फर्स्ट ऑफ फरवरी में कंपनी एक के बदले चार शेयर आपको देने वाले हैं। तो ये था कुछ कंपनीज का अपडेट। वीडियो में अगर जानकारी अच्छा मिले तो प्लीज लाइक करना, और आप कौन सा कंपनी के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं वो भी मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।